arijit singh समकालीन भारतीय संगीत में सबसे लोकप्रिय और प्रभावशाली पार्श्व गायकों में से एक हैं, जो अपनी भावपूर्ण आवाज और गीतों में भावनात्मक गहराई के लिए जाने जाते हैं। यहाँ उनकी जीवनी, जीवन कहानी और उल्लेखनीय तथ्यों पर एक विस्तृत नजर डाली गई है। तथ्य नंबर एक, प्रारंभिक जीवन। arijit singh का जन्म 25 अप्रैल 1987 को जियागंज, मुर्शिदाबाद, पश्चिम बंगाल में हुआ था। वह एक संगीत परिवार में पला बढ़ा है। उनकी दादी ने गाया था, उनकी चाची ने भारतीय शास्त्रीय संगीत में प्रशिक्षण लिया था और उनकी मां भी तबला बजाती और गाती थीं। उन्होंने संगीत में औपचारिक प्रशिक्षण अपने घर से प्राप्त किया और उनकी स्कूली शिक्षा राजा विजय सिंह हाई स्कूल और बाद में कल्याणी विश्वविद्यालय से संबद्ध श्रीपत सिंह कॉलेज में हुई। अरिजीत के संगीत शिक्षक राजेंद्र प्रसाद हजारी थे, जिन्होंने उन्हें भारतीय शास्त्रीय संगीत सिखाया। उन्होंने धीरेन्द्र प्रसाद हजारी से तबला भी सीखा, जबकि बीरेंद्र प्रसाद हजारी ने उन्हें रविंद्र संगीत और पॉप संगीत सिखाया। तथ्य नंबर दो, करियर की शुरुआत। अरिजीत की प्रसिद्धि तब शुरू हुई जब उन्होंने 2005 में रियलिटी शो फेम गुरुकुल में भाग लिया, हालाँकि वह प्रतियोगिता नहीं जीत पाए। फेम गुरुकुल के बाद उन्होंने एक स्वतंत्र संगीतकार के रूप में काम किया और कोलकाता में संगीत प्रोग्रामरों के साथ भी काम करना शुरू किया। तथ्य नंबर तीन, सफलता। उन्होंने बॉलीवुड में अपना डेब्यू मर्डर टू 2011 के गाने फिर मोहब्बत से किया था, जिसे 2009 में रिकॉर्ड किया गया था, लेकिन बाद में रिलीज किया गया। हालाँकि वह सही मायने में आशिकी टू 2013 के तुम ही हो से सुर्खियों में आए। तुम ही हो की सफलता के बाद अरिजीत एक घरेलू नाम बन गए। उन्होंने चन्ना मेरेया, राब्ता, ऐ दिल है मुश्किल और कई अन्य हिट फिल्में गाने दीं। तथ्य नंबर चार, कलात्मकता और गायन शैली। अपनी बहुमुखी प्रतिभा के लिए जाने जाने वाले अरिजीत की गायन शैली की विशेषता उनकी गहरी, भावपूर्ण आवाज और भारतीय शास्त्रीय संगीत को समकालीन संगीत शैलियों के साथ सहजता से मिश्रित करने की उनकी क्षमता है। गायन के अलावा अरिजीत ने अपनी बहुमुखी प्रतिभा का प्रदर्शन करते हुए संगीत रचना में भी कदम रखा है। तथ्य नंबर पांच, व्यक्तिगत जीवन। arijit singh ने पहली बार रियलिटी शो के अपने सह प्रतियोगियों में से एक से शादी की, लेकिन यह शादी लंबे समय तक नहीं चली। बाद में उन्होंने 2014 में अपनी बचपन की दोस्त कोयल रॉय से शादी कर ली। arijit singh और उनकी पत्नी कोयल रॉय तीन खूबसूरत बच्चों के माता-पिता हैं।
अरिजीत और कोयल के दो बेटे हैं। वहीं कोयल की पहली शादी से उन्हें एक बेटी है। अरिजीत और कोयल अपनी मैरिड लाइफ में काफी ज्यादा खुश हैं। वह अपने एकांत प्रिय और आरक्षित स्वभाव के लिए जाने जाते हैं। अपनी व्यावसायिक प्रतिबद्धताओं को छोड़कर सुर्खियों से दूर रहना पसंद करते हैं। तथ्य नंबर छह, पुरस्कार और उपलब्धियों। अरिजीत ने अपने गानों के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार सहित कई पुरस्कार जीते हैं। उन्हें अक्सर अपनी पीढ़ी के सर्वश्रेष्ठ गायकों में से एक के रूप में उद्धृत किया जाता है। तथ्य नंबर सात, अन्य योगदान और परोपकार। वह एनजीओ के काम में शामिल है और लेट there be light नामक एक एनजीओ का मालिक है जो वंचितों के लिए काम करता है। तथ्य नंबर आठ, वर्तमान स्थिति। अरिजीत बॉलीवुड संगीत में एक प्रमुख शक्ति बने हुए हैं। शीर्ष संगीत निर्देशकों के साथ सहयोग कर रहे हैं और विभिन्न शैलियों की फिल्मों में अपनी आवाज दे रहे हैं। भारतीय संगीत में arijit singh का योगदान गहरा रहा है। उनकी आवाज ने बॉलीवुड संगीत के एक नए युग को परिभाषित किया है। एक रियलिटी शो प्रतिभागी से एक संगीत सनसनी तक की उनकी यात्रा प्रतिभा, दृढ़ता और जुनून की एक प्रेरक कहानी है। ऐसे ही अच्छे अच्छे जानकारी वाला वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर कर दीजिएगा।